Hello, Hello, Welcome to Irwin Singh Academy and we are going to discuss today a real number of class 10th तो आप सब लोग को Irwin Singh Academy में स्वागत है और आज की class real number पे होगी आप सब लोग को 10th class में entry के लिए बहुत सारे सुब कामना है और पहली class जो mathematics की है इसमें हमें real number के बारे में पढ़ना है 9th class में भी पहला चप्टा number system था उसमें आपने numbers के बारे में पढ़ लिया था और numbers के बारे में आपने पढ़ा था natural number, whole number, rational number, integers और irrational number भी पढ़ लिया था आज की class में हमें सीखना है real number क्या है तो real number के बारे में बात करते हैं आईए real number के बारे में सीखते हैं आज real number क्या है और real number में हमें क्या क्या सीखना है सु बसीकली है रियल नमबर Yeah. रियल नमर मेरे जिस का होता है तो आपको लगता हो गए अभी तक जब हम इतना नम्बर बढ़ी चुके तो रियल नमबर एक रियल नमबर के बारे में अगर बात किया जाए तो नंबर्स दो तरह के होते हैं एक रियल नंबर्स होता है और एक नंबर होता है imaginary number ठीक है imaginary numbers आप इसके बारे में class 11 में पढ़ेंगे ये class 11 में पढ़ेंगे आप इसके बारे में है ना अभी real number class 10 में तो real number basically जितने भी ऐसे numbers जो तो reality में exist करते हैं उनको हम real number कहते हैं half kg चावल one fourth kg rice यह सब exist करता है ठीक है one tenth of fruit that is also in existence तो यह सब कुछ exist करता है imaginary number exist नहीं करते हैं यह सिर्फ और सिर्फ imagination में होते हैं यह imagination में होते हैं कि ऐसा number होता होगा वैसे होता नहीं है तब भी उसके बारे में बहुत कुछ पढ़ाई करनी होती है क्योंकि उस पे बहुत सारे hypothetical theorems और उनके application के basis पे नए innovations होते हैं तो उनको तो बाद में पढ़ेंगे जब 11th class में आप जाएंगे तो पढ़ लेंगे थोड़ी सी जनकारी हो सकता है इस में मैं दे दूँ लेकिन अभी जो पढ़ना है वो हमें real number के बारे में पढ़ना है तो real number जो जितने भी numbers है जैसे कि numbers के बारे में अगर बात करें तो हम कहें कि हमारे पास numbers है सबसे पहले जो सीखा था नेचुरल नंबर्स थोड़ी से रिविजन कर लेते हैं नेचुरल नंबर्स और वो क्या थे वो थे 1 2 3 4 5 6 7 ऐसे यह नंबर्स जो थे वो नेचुरल नंबर थे इन नेचुरल नंबर में एक नंबर और मिला दिया जा जीरो तो इसको हम कहते थे होल नंबर्स यह 0 1 2 3 4 5 यह सब मिलके होल नंबर होते थे इसके अलामा इन सब में अगर निगेटिव इंटीजर्स मिला दिया जाए तो उसको हम कहते थे पूरा इंटीजर्स यानि पोश्टिव इंटीगरल्स और माइनस 3 माइनस 2 माइनस 1 ऐसे यह सब नंबर जीरो 1 2 3 यह सब इंटीजर्स हो गए उसके बाद हम कहते थे राशनल नंबर और राशनल नंबर्स यह हमने सिखा राशनल नंबर्स राशनल नंबर्स जो पी वाई क्यू के फॉर्म में लाइक 2 बाई 3 माइनस 4 बाई 7 3 बाई 11 माइनस 5 6 7 0 एटसेटरा यह सब राशनल यह ने सिखा एक नया चीज कि इर्रैसनल नंबर्स और इर्रैसनल नंबर्स क्या होते थे जो पी वाई क्यू के फॉर्म में नहीं हो है na यह नंबर्स उस फॉर्म में है कि पी वाई क्यू के फॉर्म में रिपर्जेंट किया जा सकते q 0 के बरावर नहीं हो and p n q are integers यहीं 3 का पावर 5 by 7, like this, पाई, यह सब क्या है, यह सब एराइसनल नमबर है, और इन सारे नमबर्स को अगर मिला दिया जाए, तो इनको हम कहेंगे रियल नमबर, यही है रियल नमबर्स, तो रियल नमबर्स बसिकली जो है, वो इन सब नमबर्स का ग्रूपिंग है, सब का सब, रियल नमबर्स में सब कुछ यह समाया हुआ है, तो हम इसको ऐसे भी समझ सकते हैं, कि यह रियल नमबर्स क्या है, यह रियल नमबर्स इन सब का कह सकते हैं कि जनेरेटर है, रियल नम्मबर जो है इन सबसंबाःर फिर निया या है जानते दो त्रह के सोते हैं अगर हम यही से बाद पिर व्च कर दों तो यह कहें कि रियल नम्बर दो तरह के होते हैं एक राष्णनल और दूसरा उरह स्थन यह कहेंगे इरष्णल नंबर इरष्णनल नंबर्स एक ड़िकल जो होते हैं यह दो तरह के होते हैं rational numbers भी दू तरह के हो सकते हैं एक हो सकता है आपका rational number में एक होते हैं integral numbers और दूसरा होते है fraction number fractional number fractional numbers और दूसरा integral numbers integral numbers जैसे integers fractional number like 3 by 5, 5 by 7 minus 2 by 11 like this इस तरह को और यह होते हैं integral numbers like minus 3 minus 2 0 1 2 3 ऐसे कुछ numbers integral numbers में दो category होती है एक होते है negative integers negative integers और दूसरा होते है whole numbers whole numbers मतलब यहां से लेकर के यह 0 से लेकर के आगे सारा whole number में आता है और यह सब जो है वो किस में आता है negative integers में आता है तो यह दो भाग हो गई यानि whole number में होगा हमारे पास 0 1 2 3 4 5 ऐसे अब यह whole numbers को भी अगर हम फर्दर categorize करें तो एक होगा 0 और दूसरा होगा natural number zero और natural number इन natural number में भी दो तरह के numbers हो सकते हैं even और odd numbers even numbers and odd numbers एक और division हो सकती है इसकी natural number की एक division और हो सकती है prime number and composite number prime numbers और composite numbers अब यह क्या होता और एक 0 यह तीन category हो सकती है इसमें एक prime number एक composite number और जीरो प्राइम नंबर क्या है और एक और इसके अंदर चुकि natural number की बात करें तो इसमें 0 नहीं होता है इसमें 1 होता है तो 1 इस नाइधर prime नोर composite तो 1 प्राइम नहीं है composite नहीं है तो प्राइम नंबर्स क्या है प्राइम नंबर्स के बारे में अगर कहें तो आपको पता होगा वैसे तो लेकिन अगर नहीं पता है तब हम बताएते हैं कि प्राइम नंबर्स क्या होते हैं तो बात करते हैं प्राइम नंबर्स क्या होते हैं प्राइम नंबर्स a number which has exactly two divisors two divisors one and itself right that is called prime number so for example two three five seven eleven thirteen तो prime numbers 235 7 11 13 इस तरह के prime number है इसके एक चैकली दो ही divisor है जैसे two के divisor की बात करें तो two के एक तो divisor one है एक two good है उसी तरह 13 के divisor की बात करें तो एक one है और एक 13 good है तो जिसके सिर्फ एक चैकली two divisors होते है वो होते है prime numbers और composite number की से कहते है तो composite number के कम से कम तीन divisor होते है numbers those numbers are called composite numbers are called composite numbers composite numbers which has exactly three divisors which has exactly how many divisors? three divisors which has exactly which has at least three divisors at least three divisors तीन भी हो सकते हैं और तीन से जादा भी हो सकते हैं तो इनको हम कहते हैं composite numbers ठीक है? जैसे four four composite number है क्योंकि इसके कितने divisors है इसके एक divisor है one, two और fourteen divisors है six है इसके कितने divisor है इसके चार divisor है one, two, three, six तो इस तरीके के four, six, eight, nine, ten, twelve, fourteen, fifteen, sixteen these are all composite numbers remember one is neither prime nor composite one is neither prime nor composite number nor composite number one is neither prime nor composite numbers number one is neither prime nor composite so why not because 1 जो है या तो prime number के definition में नहीं बैठता क्योंकि उसके exactly 2 divisor होने चाहिए और composite number में at least 3 divisor होने चाहिए और 1 के पास कितने divisor है? सिर्फ और सिर्फ 1 इसलिए न तो ये prime है न composite है तो इसका मतलब है कि composite number जो 6 है उसको हम composite number 6 को लिख सकते है 1 into 2 into 2 into 2 into 3 लिख सकते है 2 into 3 इसको हम लिख सकते है 2 into 3 8 को हम लिख सकते है 2 into 2 into 2 9 को हम लिख सकते है 3 into 3 इसका मतलब यह हुआ अगर 12 है तो हम इसे लिख सकते है 2 into 2 into 3 तो ये सब जो है ये क्या है ये prime numbers है ये prime number है product of prime numbers product of prime numbers ये भी prime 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 product of prime numbers so इसका मतलब ये conclusion निकल के आया कि every composite numbers remember every composite numbers number can be expressed can be expressed uniquely as product of prime numbers product of prime numbers prime numbers ये सिर्फ एक ही product of prime numbers को सकता है जैसे ये है ये 2 into 2 into 2 है 2 का पाव़ 3 भी लिख सकते है इसको 3 का पाव़ 2 भी लिख सकते है इसको 2 square into 3 लिख सकते है इसके अलामा अगर कोई method हम चाहें कि इसको लिख सकें तो नहीं लिख सकती है तो यह एक important बात हो गई कि every prime number, composite number can be expressed uniquely as product of prime numbers इतना सारा prime और composite और क्या-क्या पता में यह बहुत सारे number हो गए है न तो यह सब जो है prime real number के ही part है इतना जादा देख कि अपके confusion तो नहीं हो रहे, परिशान तो नहीं हो रहे कि इतना सारा number हो गया, prime number, composite number, real number, even number, odd number, natural number, rational number, irrational number यह सब जो है, यह सारे जितनी हमने नाम लिए है, यह सब के सब real number के ही part है तो अब हमें इसके आगे क्या सीखना है इस chapter में इस chapter के आगे अब हमने निखना है कि अगर कोई भी दो different number है कोई भी दो different number है, बड़े वाले number को अगर छोटे वाले number से divide करें तो क्या मिलेगा, ठीक है, और एक question देते हैं इस बात को समझने के लिए कि मान लोग कि आपके पास कुछ chocolate है, ठीक है और कुछ chocolate है, अगर आपने अपने दोस्तों में दो-दो करके chocolate सब को दिया तब भी आपके पास एक chocolate रह जाते हैं और तीन-तीन chocolate अगर सबको दिया, तब भी आपके पास एक chocolate रह जाते हैं और अगर आपने पांच-पांच chocolate दिये, तब भी आपके पास एक chocolate रह जाता है ठीक है, बताए, आपके पास कम से कम कितने chocolate थे कम से कम कितने चोकलेट थे आईडिया कि दो दो चोकलेट दिया सबको दोस्तों को तब भी आपके पास एक रह जाते हैं आपने तीन तीन चोकलेट दिया लोगों को तब भी आपके पास एक रह जाते हैं और आपने फाइफ फाइफ चोकलेट दिये तब भी आपके पास एक रह जाते हैं इसका मतलब यह हुआ कि नंबर ऐसा होना चाहिए जो 2 से divide करने पर 2 से divide करने पर 1 बच जाए 3 से divide करने पर भी एक remainder रह जाए और 5 से भी divide करने पर एक remainder रह जाए तो इस तरीके से हमें एक ऐसा number चाहिए जो 2, 3, 5 से divide करने पर एक remainder रह जाए और number से divide करने पर जो number मिलता है ऐसा number जो number से divide हो उसको हम क्या कहते हैं याद है आपको उसको हम कहते है LCM जो number से divide हो तो LCM हमें चाहिए जो number से divide हो LCM आपको पताई होगा least common multiple यानि common multiple यानि ऐसा number हमें चाहिए जो 2 का भी multiple हो जो 3 का भी multiple हो 5 का भी multiple हो और उसके बाद उसमें एक जोड़ देंगे तो एक remainder बच जाएगा 2, 3, 5 का multiple होने से 2 से भी divide होगा 3 से भी divide होगा 5 से भी divide होगा और अगर उसमें हम एक और add कर देंगे एक star तो remainder बच जाएगा तो बताई ये 2, 3 और 5 LCM LCM इसका निकाले LCM of 2, 3, 5 then what will come? 2, 3, 5 में कुछ कमन तो है निक? LCM of 2, 3, 5 is nothing common so 2 into 3 into 5 that is 30 so 30 is a smallest number which can be divided by 2, 3 and 5 2, 3 and 5 but if we want remainder 1 so required number of chocolate will be required number of chocolate minimum number of chocolate chocolate will be 30 plus 1 because 1 is remainder so if there is a 31 chocolate if he has, if you have then out of this 31 if you distribute among your friends to each one of them 2 chocolates then there will be 1 remainder and if you distribute 3 chocolate to each one of them then there will be 1 remainder even if you distribute 5 chocolate to each one of your friends then there will be 1 chocolate left out so इस तरीके से ये देखा कि किसी भी नंबर को इसको हम लिक सकते हैं 31 can be written as 2 times of 15 plus 1 31 also can be written as 3 times of 10 plus 1 and 31 can be written as 5 times of 6 plus 1 ये जो बीच में आपको दीख रहे हैं ये क्या है? ये एक number है अलग से number है और ये भी एक number है इस number को हम कहेंगे क्या? इस number को कहेंगे diviser 2 से divide करने पर 1 remainder बच जाता है तो 2 जो है वो है diviser ये जो है ये क्या है? कोसंट और ये क्या है? remainder देखिए 31 को अगर हम 2 से divide करें तो 15 times 30 and 1 is remainder so 31 can be represent as 2 times of diviser diviser multiply by quotient plus remainder ये है diviser ये है quotient ये है remainder means a number can be expressed every number can be expressed as diviser multiply by quotient plus remainder अब remainder क्या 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 है? dividend dividend is equal to diviser multiply by quotient plus remainder quotient diviser ये है, ये है quotient और ये है remainder अब remainder कितना हो सकता है? तो 2 से divide करेंगे तो reminder 2 से छोटा ही होगा, 1 होगा, ये 0 होगा, 3 से divide करेंगे तो reminder 3 से छोटा होगा, 5 से divide करेंगे, तो remainder 5 से छोटा रहा है, तो ये अभी तक हमने ये सिखा, कि किसी भी number को divide करने पर, अगर दो number हैं, माल लिजे, आपके पास दो number है, A और B, तो उसको हम कैसे लिख सकते हैं, if A and B be any two real numbers, any two real numbers, numbers, such that A is greater than B, then A can be expressed as BQ plus R, मतलब A में, अगर हम B से बड़े वाले में, छोटे वाले से भागवे, तो ये Q कोसेंट आएगा, और R क्या है, remainder ये Q जो है, वो कोसेंट है, और R जो है, वो remainder है, और B क्या है, diviser तो ये Q पोसेंट है, और R क्या है, remainder, remainder क्या हो सकता है, 0 हो सकता है, या B से छोटा हो सकता है, remainder lies between 0 to 1, 0 remainder कब होगा, जब पूरा-पूरा divide हो जाएगा, तब 0 remainder होगा, और अगर पूरा-पूरा divide नहीं होगा, कुछ remainder बचेगा ही, तो निश्चित रूख से diviser से छोटा होगा, तो diviser से छोटा होगा, इसी बात को अगली class में हम और ज्यादा detail में सिखेंगे, और इसी के अधार पे कुछ बात करेंगे, और इसके अधार पे आज ये question करेंगे, ठीक है, तो उमीद है कि आपको इस सारी बाते समझ में आ गई होगी, अब बरिशान होने वाली कोई बात तो नहीं है, ठीक है, उपको